हलो बच्चों, आज मैं आपके समक्ष कक्षा नौ की हिंदी पाठ्य पुस्तक शितिच भाग एक का पहला पाठ लेकर उपस्तित हुई हूँ आज के पाठ का नाम है दो बैलो की कथा जिसके दूसरे भाग पर हम विचार करेंगे और दो बैलो की कथा पाठ के लेखक का नाम है मुन्शी प्रेम चंजी तो बच्चों, इससे पहले कि हम अपनी कहानी को विस्तार रूप से आगे बढ़ाएं इससे पहले ये जानना आवशक है कि पहले पाठ में कहानी कहां तक बढ़ी तो चलिए पहले पाठ के बारे में थोड़ा जान ले जूरी काच्छी नामक किसान के पास दो बैल थे जिनका नाम था हीरा और मोती दोनों बैलों की आपस में बड़ी खनिश्टता थी बड़ी दोस्ती थी एक दिन जूरी ने बैलों को अपने ससुराल भेज दिया लेकिन उनका मन वहां बिलकुल न लगा तो वो वापस जूरी के पास आ पहुचे पर जूरी की पत्नी को ये बात बिलकुल अच्छे नहीं लगी फिर अगले दिन जूरी का साला जिसका नाम गया था वह फिर से बैलों को लेने आया और वापस लेकर चल पड़ा किस कारण? खेती के लिए लेकिन बैलों ने भी मन बना लिया था कि वो खेती के लिए अपना एक कदम तक न उठाएंगे बच्चों उसी घर में एक छोटी सी लड़की उन्हें यानि की हीरा और मोती को हमेशा दो रोटियां छुपा कर खिलाया करती थी अंदर ही अंदर अपने साथ हो रहे भेद भाव से दोनों के अंदर गुस्सा बढ़ता जा रहा था विद्रों से भरे हुए वे एक दिन बहां से भाग खड़े हुए और जाकर मतर के खेत में अपनी भूक शांत करने लगे अब यहां तक तो हमने भाग एक यानि दो बैलो की कथा के बारे में जाना था अब देखते हैं कि इस भाग में कहानी क्या नया मोड लाती है आगे जब वो मतर के खेत में खा रहे थे वहां पर उनकी मुट्भेड होती है सांड से तब हीरा कहता है अरे ये क्या कोई सांड डौंगता चला आ रहा है हाँ सांड ही है वह सामने आ पहुचा दोनों मित्र बगले जाक रहे है सांड पूरा हाथी है उससे भिड़ना जान से हाथ धोना है लेकिन ना भिड़ने पर भी जान बचती नहीं नजर आती इन्ही की तरफ आ रहा है कितनी भयंकर सूरत है मोती ने मूक भाशा में कहा बुरे भसे जान बचेगी कोई उपाए सोचो हीरा ने चिंतित स्वर में कहा अपने घमंड में भूला हुआ है आरजू और बिंती ना सुनेगा भाग क्यों न चलें तब दूसरे ने कहा भागना कायरता है तो फिर यहीं मरो बंदा तो 921 होता है और जो धड़ाए तो तो फिर कोई उपाए सोचो जल्दी सोचो तब उन्होंने कहा कि उपाए यही है कि उस पर दोनों जने एक साथ चोट करें मैं आगे से रगेदता हूं और तुम पीछे से रगेदो दोहरी जब मार पड़ेगी तो भाग खड़ा होगा मेरी और जप्टे तो तुम बगल से उसके पेट में सिंग खुसेड देना जान जो खिम है पर दूसरा उपाई नहीं है अब तो अब तो सांड के साथ मल्य युद्ध शुरू हो गया दोनों मित्र जान हत्यलियों पर ले करके सांड की तरफ लपकी सांड को भी संग्टित शत्रूं से लड़ने का तजर्बाना था वह तो एक शत्रूं से मल्य युद्ध करने का आदी था ज्यों ही हीरा पर वो जप्टा तो क्या देखता है कि मोती ने भी उसे पीछे से दोड़ाया सांड उसकी तरफ मुड़ा तो हीरा ने उसे रगेदा अब तो भयंकर मल्युद्ध होने लगा सांड चाहता था कि एक एक करके दोनों को गिरा दे पर वे दोनों भी बड़े उस्ताथ थे उसे वह अपसरी न देते थे एक बार सांड जला कर हीरा का अंत कर देने के लिए चला कि मोती ने बगल से आकर पेट में सिंग भोक दिया सांड क्रोध में आकर पीछे फिरा तो फिर हीरा ने दूसरे पहलू में सिंग चुबा दिया आखिर बेचारा जखमी होकर भागा और दोनों मित्रों ने दूर तक उसका पीछा किया यहां तक की सांठ बेदम होकर गिर पड़ा अब दोनों ने जाकर कहीं उसे छोड़ा मोती ने अपने सांकेतिक भाषा में कहा मेरा जी तो चाहता था कि बच्चा को मार ही डालूं हीरा ने तिरसकार किया उसने कहा कि गिरे हुए बेरी को बेरी पर सिंग न चलाना चाहिए यह सब ढोंग है बेरी को तो ऐसा मारना चाहिए कि फिर न उठें अब घर कैसे पहुँचेंगे वह सोचो पहले कुछ खा ले तो सोचेंगे यह सोच कर दोनों मित्र पहुँचे हरे हरे मटर के खेत में सामने हरा हरा मटर का खेत था मोती तो उसमें घुज गया हीरा मना करता रहा मोती को लेकिन मोती ने उसकी एक न सुनी अभी बस दो ही ग्रास खाए थे कि दो आदमी लाठिया लिये दोड़ पड़े और दोनों मित्रों को उन्होंने घेर लिया हीरा तो बस मेड़ पर खरा था सो वो निकल गया लेकिन मोती सीचे हुए खेत में था और उसके जो खुर कीचड में धसने लगए थे न वो भागसा का अंततह भब पकड़ा गया और हीरा ने देखा कि उसका साथी यानि उसका संगी संकट में है तो वो भी लोट आया उसने सोचा फसेंगे तो दोनों फसेंगे रखवालों ने उसे भी पकड़ लिया प्रातहकाल दोनों मित्र कांजी होस में बंद कर दिये गए अब क्यूंकि वो पहले से ही भूखे थे तो खाने के दर्शन तो उनको हो नहीं रहे थे दोनों मित्रों ने को जीवन में शायद पहली बार ऐसा सभी का पड़ा की सारा दिन बीद गया और खाने को एक तिन का भी नसीब नहुआ समझ में ही नहीं आता था कि भला ये कैसा स्वामी है ये उसके बारे में बोल रहे थे जो उनको पकड़ के लेके गए थे तो हीरा और मोती इस सोच में थे कि भला ये कैसा स्वामी है इससे तो गया अच्छा था गया अर्था जूरी का भाई यहां उन्होंने देखा कि कांजी हॉस में कई भैसे थी, कई बक्रियां थी, कई घोडे थे, कई गधे थे पर किसी के सामने चारा न था सब जमीन पर मुर्दो की भाती पड़े हुए थे जहां तहां और सब के सब बड़े कमजोर दिख रहे थे लेकिन भूग तो लग रही थी, क्या किया जाए तो उन्होंने कांजी हॉस के दीवार पर जो नमकीन मिट्टी चिपकी हुई थी, उसे चाटनी शुरू कर दी लेकिन भला उस मिट्टी के चाटने से क्या त्रिप्ती होगी, क्या भूग मिटेगी खाने का तो एक अनाच का दाना न मिला, रात को भी जब उनको भोजन न मिला, तो हीरा के दिल में विद्रो की ज्वाला धदक उठी हीरा बोला, अब तो नहीं रहा जाता, मुझे तो मालूम होता है कि अब प्राण ही निकल रहे हैं दूसरे ने कहा, बस इतनी जल्दी हिम्मत ना हारो भाई, यहां से भागने का कोई उपाए निकालना चाहिए, आओ दिवार तोड़ें दूसरे ने कहा, मुझे से तो अब कुछ नहीं होगा, बस इसी बूते पर अकड़ते और पकड़ते थे, सारी अकड निकल गई उसी समय उन नोगों ने कोशिश की की दिवार को तोड़ दिया जाए, क्योंकि बाड़े की दिवार कच्ची थी और हीरा मजबुत तो था ही, अपने नोकीले सिंग दिवार में उसने गड़ा दिये और उसे गिराने की चेश्टा करने लगा उसी समय क्या होता है कि कांजी हौस का चौकिदार लाल्टेन लेकर जानवरों की हाजरी लेने आ पहुँचता है और जब देखता है सामने का नजारा तो फिर उसे ये समझने में बिलकुल देर नहीं लगती और वो हीरा को कई डंडे रसीद करता है और फिर उसे मोटी सी रसी से बांद देता है मोटी कहता है पड़े पड़े आखिर मार खाई क्या मिला दूसरे ने कहा अपने बूते पर जोर से तो मार दिया न तो दूसरे ने कहा ऐसा जोर मारना किस काम का कि आप बंधन में ही पड़ जाएं तो दूसरा कहता है जोर तो मारता ही जाऊंगा चाहे कितने भी बंधन पड़ते जाएं तब दूसरे ने कहा कि जान से तो अब हाँ धोना पड़ेगा तब उसने कहा कुछ परवाह नहीं यो भी तो मरना ही है सोचो दिवार खुद जाती तो कितनी जाने बच जाती इतने भाई यहाँ पर बंद है किसी के देह में लगता है जानी नहीं है दो चार दिन और अगर इसी हाल में रहे तो बस सब के सब मर जाएंगे तब दूसरे ने कहा हाँ ये बात तो है अच्छा तो ला फिर मैं भी जोर लगाता हूं आखिर कार दोनों जोर लगाने लगे और आखिर कोई दो घंटे की जोर और आजमाईश के बाद दिवार उपर से लगभग एक हाथ गिर गई उसने दूनी शक्ती से दूसरा धक्का जब लगाया तो पूरी पूरी आधी की दिवार आधी से जादी दिवार नीचे गिर पड़ी अब जब दिवार कांजी हौस की तूट पड़ी तो क्या होगा यदि जानवरों को एक कमरे में रखा जाए और एक दिवार तूट जाए तो आप समझ सकते हैं कि जानवर का क्या हाल होगा सब के सब भाग जाएंगे और यही हुआ हमारी कहानी में दिवार का गिरना ही था कि तीनों घोडियां सरपट भाग निकली फिर बकरियां भी निकल गई पिछे पिछे और भैस भी किसक गए पर गधे अभी तक जियों के त्यों ही खड़े थे तो हीरा ने पूछा अरे तुम दोनों क्यों नहीं भाग जाते तब एक गधे ने जवाब दिया जो कहीं फिर पकड़ लिये जाएं तब हीरा ने कहा तो क्या गरज है अभी तो भागने का अफसर है तब गधे ने कहा हमें तो डर लगता है हम बस यहीं पड़े रहेंगे आधी रात से उपर जा चुकी थी लेकिन दोनों गधे अभी तक वहीं खड़े खड़े बस सोची रहे थे कि भागें या ना भागें और मोती अपने मित्र की रसी तोड़ने में लगा हुआ था जब वो हार गया तो क्या हुआ क्योंकि रसी तो बहुत मोटी थी जल्दी तूटना रही थी तो हीरा ने कहा तुम जाओ मुझे यहीं पड़ा रहने दो शायद कहीं भेट हो जाए तो मोती की आँखों में ये सुनते ही आँसु आ गए और उसने कहा तुम मुझे इतना स्वार्ति समझते हो हीरा हम और तुम इतने दिनों से एक साथ रह रहे हैं आज तुम विपत्ती में पड़ गए तो मैं तुम्हें छोड़कर अलग हो जाऊं हीरा ने कहा बहुत मार पड़ेगी लोग समझ जाएंगे कि यह तुम्हारी शरारत है तो मोती गर्व से बोल रहा है आज इस अपरात के लिए तुम्हारे गले में बंधन पड़ा उसके लिए अगर मुझे पर मार पड़े तो क्या चिंता इतना तो हो ही गया न कि नो दस प्राणियों की जान बच गई वे सब तो आशिरवाद देंगे उसके बाद हीरा और मोती दोनों गधों को सींगों से मार मार कर बाड़े के बाहर निकालने लगे जब सुबा होती है भोर होते ही मुंशी मुंशी और चौकिदार तथा अन्य करमचारियों में कैसी खलबली मची होगी यह सारा भयानक दृश्य देख कर मुंशी प्रेमचंज जी ने कहा है कि ये शायद मुझे लिखने की आवशकता ही नहीं है और फिर वहां कौन बचा वहां बचे अंत में हीरा और मोती तो उन दोनों को मोटी रसी में बांद दिया गया एक सब्ता तक दोनों मित्र वहां पर बंधे पड़े रहे दोनों इतने दुरबल हो गए थे कि अब तो उनसे उठा तक नहीं जाता था एक दिन बाड़े के सामने डुग्गी बजने की आवाज आई और दोपहर होते होते वहां पर पचास साथ आदमी जमा हो गए तब दोनों मित्र निकाले जाते हैं कांची होस से और उनकी देखभाल होने लगी लोग आकर उनकी सूरत देखते और चले जाते वे सोस्ते कि ऐसे मृतक बैलों का कौन खरिदार होगा कि अचानक एक दड़ियल आदमी जिसकी आँखे लाल लाल थी और उसकी मुद्रा अत्यंत कठोर आया और मुण्शी जी से वह बाते करने लगा उसका चहरा देखकर अंतर ग्यान से दोनों मित्र अंदर से काप उठे और कई सवाल उनके मन में अचानक जाग उठे वह कौन है और उन्हें क्यूं टटोल रहा है इस विशय में उन्हें कोई संदेह ना हुआ हीरा ने कहा गया के घर से नाहक भागे अब जान न बचेगी तो मोती ने कहा कहते हैं भगवान सब के उपर दया करते हैं उन्हें हमारे उपर क्यूं दया नहीं आते भगवान के लिए हमारा मरना जीना दोनों बराबर है चलो अच्छा ही है कुछ दिन उसके पास तो रहेंगे एक बार भगवान ने उस लड़की के रूप में हमीं बचाया था क्या अब न बचाएंगे दूसरा कहता है ये आदमी छूरी चलाएगा देख लेना तो कहते हैं तो क्या चिंता है मास, खाल, सींग, हड़ी सब किसी न किसी काम आ जाएंगे आगे जब निलाम होने के बाद दोनों मित्र उस दड़ियल के साथ चल पड़ते हैं यानि निलामी उनकी हो जाती है और दड़ियल दोनों के गले में रस्सी बांद कर उन्हें लेकर निकल जाता है लेकिन भय के मारे गिरते पड़ते भाग रहे थे चल रहे थे दोनों रहा में क्या देखते हैं कि गाए बैलों का एक रिवर हरे हरे हार में चरने चरता नजर आता है सभी जानवर प्रसने थे चिकने थे चपल थे कोई उचलता था तो कोई आनन से बैठा पागुर करता था अर्थात अपनी मस्ती का मालिक कितना सुखी जीवन था इनका पर कितने स्वार्थी हैं ये सब के सब किसी को चिंता नहीं कि उनके दो भाई बधिक के हाथ पड़े कैसे दुखी है उसके बाद दोनों यूही चले जा रहे थे चले जा रहे थे कि अचानक अचानक उनको ऐसा मालम हुआ कि ये राह तो परचित है अर्थात वो इस रास्ते को पहचानते हैं इसी रास्ते से तो गया उन्हीं ले गया था गया कौन गया अर्थात जूरी का भाई वह बैलों को इन्ही रास्ते से ले गया था इसी लिए दोनों बैल वो रास्ता पहचान गए वही खेत हैं वही बाग हैं वही गाओं सारी चीजें वही मिलने लगी प्रती शड उनकी चाल तेज होने लगी सारी थकान सारी दुरबलता जैसे गायब हो गई मोती ने कहा हमारा घर नगीच आ गया तो हीरा बोला भगवान की दया है मैं तो अब घर बागता हूँ ये जाने देगा अरे इसे मैं गिराता हूँ नहीं नहीं दौड कर ठान पर चलो वहां से हम आगे न जाएंगे और इतना कहना था कि दोनों दौड कर अपने स्थान पर आए और खड़े हो गए गर्व के साथ दड़ियल ने भी उनका पीछा किया वह भी दौड़ता दौड़ता चला आ रहा था तब ही क्या देखता है कि जूरी अपने द्वार पर बैठा हुआ धूप खा रहा था बैलों को देखते ही वह दौड़ा और उन्हें बारी बारी से गले लगाने लगा मित्रों के आँख से आनंद के आशू बहने लगे एक जूरी का हाथ चाटने लगा दड़ियल ने जाकर बैलों की रसियां पकड़ ली थी अभी वह अपने मालिक यानि हीरा और मोती दोनों अपने मालिक अपने स्वामी से मिले ही थे कि अचानक पीछे से दड़ियल आया और दोनों के गले में बंधी हुई रसियों को पकड़ लिया तब ही जूरी कहता है मेरे बैल हैं तो दड़ियल कहता है तुम्हारे बैल कैसे मैं मवेशी खाने से निलाम लिये जाता हूँ तो जूरी कहता है मैं तो समझा हूँ चुराय लिए जाते हो, चुपके से चले जाओ, मीरे बैल है मैं बेचूंगा तो बिकेंगे, किसी को मेरे बैल निलाम करने का क्या अख्टियार है जाकर थाने में रपट कर दूँगा मेरे बैल हैं इसका सबूत ये हैं कि यह मेरे द्वार पर खड़े हैं हीरा और मोती जब भागे जा रहे थे तो क्या देखते हैं कि जूरी द्वार पर पैठा धूब खा रहा था और जैसे ही उसकी नजर बैलों पर पड़ती है तोड़ के आता है और उन्हें बारी बारी से गले लगाने लगा मित्रों की आँख से आनंद के आशु बहने लगे और इस तरह से मिलाप करने लगे जैसे कप के बिछडे मिले हों एक एक तो जूरी का हाथ चाट रहा था अपनी खुशी जाहिर कर रहा था और तभी दढ़ियल ने जाकर बैलों की रसियां पकड़ ली जूरी कहता है ये मेरे बैल हैं दढ़ियल कहता है तुम्हारे बैल कैसे मैं मवेशी खाने से निलाम लिये आता हूँ जूरी कहता है मैं तो समझता हूँ चुराई लिया आते हो चुपके से चले जाओ मेरे बैल हैं मैं बेचूंगा तो बिकेंगे किसी को मेरे बैल निलाम करने का क्या अख्तियार है आज थाने में रपट कर दूँगा मेरे बैल हैं इसका सबूत ये है कि यह मेरे द्वार पर खड़े हैं यह सुनते ही डड़ियल जला कर बैलों को जबरदस्ती पकड़ ले जाने के लिए जैसे ही आगे बढ़ा उसी वक्त मोती ने अपने सिंग चला दिये दड़ियल डर के मारे पीछे हटा भागा और मोती भी उसके पीछे दोड़ा यहां तक कि उसे गाउं के बाहर निकाल कर ही वह उसने दम लिया वहीं रुका दड़ियल दूर खड़ा होकर के धमकिया दिये जा रहा था गालिया दिये जा रहा था और तो और जुंजलाया हुआ वह पत्थर भी फेक रहा था गाउं के लोग ये सारा तमाशा देख रहे थे और हस रहे थे हीरा ने कहा मैं डर रहा था कि कहीं तुम गुसे में आकर मार ना बैठो तो मोती कहता है अगर वो मुझे पकड़ता तो मैं बे मारे न छोड़ता अब ना आएगा आएगा तो दूर से ही खबर लूँगा देखूं कैसे ले जाता है तो दूसरे ने कहा जो गोली मरवा दे तो तो वो कहता है मर जाओंगा पर उसके काम तो ना आओंगा हमारी जान की कोई परवा ही नहीं कोई उसे जान समझता ही नहीं इसलिए कि हम इतने सीधे हैं अंत में जूरी और जूरी अपने दोनों प्यारे हीरा और मोती से मिल जाता है यहाँ पर मिलाप हो जाता है और जरासी देर में नादों में खली भूसा चोकर और दाना भर दिया जाता है और फिर दोनों मित्र खाने लगते हैं जूरी दूर खड़ा होकर सोचता है कि अच्छा हुआ ये दोनों लोटकर मेरे पास आ गए और फिर पास जाकर उन्हें प्यार से सहलाता है और वहीं पर बीसो लड़के खड़े होकर के तमाशा देख रहे थे और सारे गाओं में उच्छा सा मालूम होता है उच्छा अर्थात उच्साह उसी समय मालकिन भी आती है और प्यार से दोनों बैलों के माथे चूम लेती है तो बच्छो इस प्रकार से इस कहानी का अर्थात दो बैलों की कथा का अंत होता है ये कहानी यहीं समाप्त होती है अब हम बढ़ते हैं प्रश्ण उत्तर की तरफ पहला प्रश्ण कांजी हाउस में कैद पश्वों की हाजरी क्यों ली जाती होगी तो इसका उत्तर यह है कि कांजी हाउस एक प्रकार से पश्वों की जेल थी उसमें ऐसे अवारा पशु कैद होते थे जो दूसरों के खेत में घुसकर फसले नश्ट करते रहते थे अतह कांजी हाउस के मालिक का यह दाइत्व होता था कि उन्हें जेल में सुरक्षित रखे तथा भागने ना दे इस कारण हर रोज उनकी हाजरी लेनी पड़ती होगी दूसरा प्रश्ण है कहानी में बैलो के माध्यम से कौन कौन से नीती विश्यक मूल उभर कर आए हैं इसका उत्तर है इस कहानी के माध्यम से निम्न लिखित नीती विश्यक मूल उभर कर सामने आए हैं जो इस प्रकार है एक तो सरल सीधा और अत्यदिक सहंशिल होना भी पाप है बहुत सीधे इनसान को मूर्क या गधा भी कहा जाता है इसलिए मनुष्य को अपने अधिकारों के लिए संघर्ष निरंतर करना चाहिए आजादी बहुत बड़ा मुल्य है इसे पाने के लिए मनुष्य को बड़े से बड़ा कष्ट उठाने के लिए हमेशा तयार रहना चाहिए समाज के सुखी संपन्न लोगों को भी आजादी की लड़ाई में हमेशा अपना योगदान देते रहना चाहिए अब आगे हम देखेंगे कि इस पार्ट से संबंधित जो मुहावरे हैं वो कौन-कौन से हैं पहला मुहावरा हिम्मत हारना अर्थात निराश होना दूसरा टक्टकी लगाना अर्थात निरंतर देखना तीसरा जान से हाथ धोना अर्थात मर जाना चौथा इट का जवाब पत्थर से देना अर्थात कड़ी प्रतिक्रिया करना और पांचवा है दातो पसीना आना अर्थात कठिन परिश्रम करना और इसी के साथ मैं आज की ये प्रस्तुती यहीं समाप्त करती हूँ धन्यवाद